हेलो फ्रेंज, वेलकम टू माई चैनल, दियो जी के ट्रिक, फ्रेंज इस चैनल पर सभी कम्टेवटी एकजाम की तैयारी करा जाती है, जहां पर आपको प्रोवाइट करा जाते हैं मास्टर वीडियो, ताकि आपका सले बस जल्दी से जल्दी कबर हो, और आप टेस्ट पेप हमारे करेंट अफ़ेर वगहरा पास सकते हैं, और हमारी जो नोट्स है, वहाँ पर आप पास सकते हैं, तो फ्रेंज, हमारे टेली ग्राम नमबर से जुड़ते हैं, तो आपको पीडियए जितनी है, सबी मिल जाएंगी साथ में हमारे वीडियो के सबी लिंक यहाँ पर आपको मिल जाएंगे तो आप डारेक्ट हमारे सबी वीडियो देख पाएंगे तो फ्रेंस हमने आपर एक कोश्चन दिया था कल कोश्चन था माहवीर स्वामी का जन्म कब हुआ था किस डेट को तिया आपर जवाब दिया है पांसो चारिस इस भी को जन्म हुआ था और चार सो चारिस इस भी को उनकी मृत्ति हुई थी 72 वर्सकी आई में तो देखते हैं किसने जवाब सही दिया है तो आरती पाटक ने विकास कुमार ने दिया है संतोस रस्तोगी ने दिया है और सभी लोगों ने काया कि सर जो हमारे इसमें कोश्चन है तो कोश्चनों की संख्या दोड़ा सब बढ़ा दीजिए ताकि इसले बद जल्दी से कबार हो जाए तो प्रेंथ हम मेनत आपके साथ कर रहे हैं जल्दी से जल्दी कोश्चन आपके कब आरो जाए है इसलिए हमने पांच वीडियो में सोचा है कि आपको पूरे कोश्चनिए आपबर दे देते हैं तो यहाँ पर हमारे इस दूसरा पार्ट है तीन पार्ट हमारे और पाँच पार्ट में ही आपके हिस्टी फूरी खतम कर देंगे ठीक है फ्रेंट्स तो चलते हैं यहांपर अंब पहला कॉस्चन है सिकंदर की मृत्यू कहां पर होई थी सिकंदर की मृत्यू कहां होई थी फ्रेंट्स तो हमारा इसका साही जवाब हो जाएगा बेबी लोन यहाँ पर आपको अंसर दिख गया है लेकिन अगला question में अंसर आपको नहीं दिखेगा लेकिन उससे जुड़े हैं हम question देख लेते हैं कि बेबी लोन में इनके म्रत्ती होई थी तुकाब होई थी अब यह हमारे स्रीकंदर जो दमान थे यह हमारे फिलिपस दुदी के पुत्र थे तीस सा हमको question इतने बन सकते थे नेश कोचन देखते हैं भारती राष्टी पंचाक किस नाम से जाना जाता है तो भारती राष्टी पंचाक जाना जाता है वो हमारा सक्स समवताधारित करिंडर है जिसको भारती सरकार ने अर्तात हमारी समविदान ने 22 मार्च 1957 को इसको accept किया था अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वह हमारा question आ चुका है और next question हमारा है कि इसापूर दुती सदी में कागज बनाने की कला को किसने खो जाता तो कागज बनाने की कला को किसने खो जाता फ्रेंट्स यह हमारा A सही जवाब होगा चीनियों ने इसको खो जाता लेकिन आदुनिक पेपर बनाने की जो प्रक्रिया थी इसकी खोज हमारी जिंग जौंग ने की थी जिंग जौंग दोरा की गई थी मेगस तनीज द्वारा रचित किस गरंत से मौरे कालिन इतियास का पता चलता है तो यह हमारा सही जवाब हो जाएगा इंडिका तो अब इससे जूड़े हुए हम कोश्चन देखते हैं कि हमारे क्या और कोश्चन मिल सकते हैं इससे तो फ्रेंट मेगस तनीज ने अपनी पुष्टक जो में इंडिका थी इसमें मौरे कालिन इतियास पर प्रकास डाला है मेगस तनीज जो यूनान के राजा थे से ल्यूकस द्वारा तो उनके हमारे ये राज दूत थे तो आपको ये कोश्चन बन सकता था कि मेगस तनीज किसके राज दूत थे तो हमारे से ल्यूकस निकेटर थे और ये हमारे मौर के दरबार में आये थे नेस कोचन है मौर रिवंस का अंतिम राजा कौन था तो मौर रिवंस का प्रिंट अंतिम राजा कौन था तो हमारे कौन थे ए नमबर सही होगा ब्रादरत थे मौर रिवंस के अंतिम राजा यहाँ पर आपको दे दिया गया है कि मौर वंस का अंतिम राजा ब्रादरत थे और यह नों ने क्या था कि पुस्ट मित्र सुंग इनका सेनपती था इसने ब्रादरत को मार कर सुंग वंस की इस्थापना की थी नेस कोचन है कि मगद में मौर के ठीक बाद उत्तरा अधिकारी कौन था यह कोचन हमारा फ्रेंट्स अभी एलपी में पूचा गया था मौर में माघड में मौर के ठीक बात उत्ता Rainbow braking कौन था तो पुठेंद इसका हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा तो सही जवाब हमारा इसका हो जाएगा सुंग वंस जो कि आप अंसर देख पाएंगे इसका हमारा D नमबर सही है सुंग वंस नेश कोचन हमारा इसी का दिया है रिलेटेड कि लगभग 150 इस बीपूर में पुश मित्र द्वारा इस्थापित किया गया भारती सासक वंस कौन सा है जिसने मौर वंस का इस्थान लिया तो हमारा सही जवाब हो जाएगा डे नमबर सुंग वंस यह पर सही जवाब होगा नेश कोचन है चीनी यात्री फायान किसके सासनकाल में भारत आया था हमेशा यह कोच्चन पूछा जाता है जिस पर निसान लगे हैं यह हमारी कोचिंग के टेस्थरीज है जो हम कोचिंग में टेस्थरीज देते हैं तो लगभग उनी टेस्थरीज से हमारे question फस जाते हैं और वही question हम आपको यहाँ पर provide करा देते हैं ताकि ज़्यादा सज्यादा आपको भी profit हो पाएं जैसे कि हमारे coaching के बच्चे हैं वैसे आप लोग भी हमारे बच्चे हैं और हम आपके साथ पूरा सयोग दे रहे हैं फ्रेंस आपको एक comment करके एक बात बताना है कि आप लोग किसी की तयारी कर रहे हैं अगर आप वीडियो की तयारी कर रहे हैं तो आप वीडियो लिख देना अगर आप पु या पुलिस का है तो अगर ज्यादा लोग हैं तो उनका हम लोग इस्पेसल बाइच अपने दूसरे चैनल बना के दे देंगे लेकिन आपको कमेंट कर देना है तीनों लोग को ठीक ही चलतों यहां पर अगला देखते हैं कि इससे जुड़े हुए कोश्चन हमारे क्या बन सकत को देखना यही इनका मेंन काम था ठीक है निस कोचन हमारा है कि उल्लिकित राजाओं का निम्ल में से कौन सा एक कालकरम सही है तो इसमें से कौन सा हमारा सही हो जाएगा तो इसका हमारा सही जवाब है बी नंबर जो कि हमारा समुद्र गुपत है पिर हमारे चंद गुपत ह पिसके बाद हमारे कुमार्घुपत पृत्म, यह हमारा सही और सीडेतर है, निलीकित सी युगमे में कौन सा युगमें है तथा कादंबरी बान भट्ट द्वारा रचित प्रसिद गरंता ठीक है यहाँ पर याद रखने कादंबरी जो है वो बान भट्ट द्वारा रचित हमारी एक ती गरंती निस कोश्चिन हमारा है पाल बंगाल के पाल वंस का संस्थापक कौन था तो बंगाल के पाल वंस का संस पूर में की थी बंगाल की आराइक तक देखकर बंगाल के प्रूब व्यक्तियों ने गोपाल सासा के रूप में चुना था इने इसको चने कि काली दास काली दास हमारे दिया गया है तो इसमें है क्या काली दास तो काली दास हमारे है क्या तो इसमें हमारे हर्स वर्दन काल मे नाटकार थे नहीं थे गुप्तकाल के ये भी नहीं थे गुप्तकाल के कभी थे इसमें कोई नहीं है प्रेंट्स यहाँ पर देख सकते हैं हमारे क्या जवाब सही है तिसका हमारे डी नमबर है कि काली दाश चंदकुप दूती की समकालीन संस्क्रत के महान कभी विद्वानते इनूने ही अबिज्ञान सकुंतलम जैसे प्रिसिद महाकाव की राचना की है थीकिह मुष्णवर फंट पर देखते हैं AM蟹 भारत के प्रिसिद्थ क्या थे तो AR भठ हमारे गडाती। यह इंहारे की गडाते और अरीने के द्वारा ही सुनि की खोज हो सकी है देखो यहां पर इनका कई नाम दिया गया है तो नाम भी पूँचे जाते हैं कि आरभट गुप्त काल में भारत के प्रिशिद गड़ता की थे इन्हों ने इस अप्थम दसमलो प्रणाली बिश्च को प्रदान की इनकी प्रिशिद पुष्टके हैं सूर सिध्धान एवं आरभटी ठीक है इतना आपको यहां से मिल सकता था नेस कोचन है कि गुप्त वंसका संस्थापक कौन था तो गुप्त वंसका संस्थापक का कौन थे सीरी गुप्त थे ठीक है सीरी गुप्त इसमें थे नेस कोचन हमारा है कि गुप्त सासकों द्वारा जारी किये गए चांदी के सिक्कों को क्या कहते थे तो फ्रेंट ये हमारा कोचन हमेशा रिपीट होता रहता है तो गुप्त सासकों द्वारा जारी किये गए चांदी के सिक्कों को कहते है रूपक ठीक है रूपक कहते हैं और इन सक्कों का वजन जो होता था वो हमारा 30 से 35 ग्रेन तक होता था ठीक है इनकी एक माप होती है जो ग्रेन है ने इसको चने कि भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं तो फ्रेंस इसका हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर समुद्र गुप्द जो कि हमारा B number यहाँ पर सही है अब इसे जुड़े कोश्चन देखो क्या बन सकता है तो भारत का नेपोलियन समुद्र गुप्द को कहा जाता है समुद्र गुप्द गुप्द समराज का एक प्रमुक्स आ सकता इसके समय में गुप्त समराज का सरवादिक बिस्तार हुआ नेश कोचन हमारा है कि गोलकुंडा किला किस राज में है तो गोलकुंडा जो किला है वो किस राज में परेंट यहाँ पर आपको आप सना चुके हैं चार और आप समझ गए होंगे इसका साही जवाब क्या होगा तो प्रिंस इसका साही जवाब होगा डी डंबर जो कि हमारा आंध्र प्रदेश में है तो गोलकंड़ा हमारा का पड़ता है यह आंध्र प्रदेश में पड़ता है अब यह देखू यह किला हमारा 400 फुट उंचा ग्रेनाइट की पहाड़ी पर पर आपके अपास आपसने चार आजंता कुतुम मिनार ताजमायल का जुराओ इनमें से सबसे ज्यादा जो प्रिचीन है वो कौन सा है तो प्रिचिन इसमें हमारा सबसे पहला है आजंता ठीक है आजंता सबसे हमारा प्रिचीन है तो देखते हैं पर हमारे इससे जुड़े को सकता था नेवस कोच 그거 है कि आजंता की गुफाओं में किसका चित्रन किया गया है तो अजंता की कि कि आज अपके पास आ चुकी है और अंसरा हमों कि हमार आ शुकी है कोंचा यहां पर यहां पर जातक कताहों त्यांता भगवान बुध्यतb kita g आपर बताया गया है जिसमें से बहुत धर्म से संबंदित जातक कताओं का चित्रण है इस कोश्चन है आजनता गुफाओं का निर्माड किया गया है तो किसके सासनकाल में अभी हमारा यह कोश्चन रिपीट हुआ था इसके बारे हम डिफाइन भी किया था तो हमारा क्या था बहुत धर्म से प्रेरीत हैं या माराष्ट के औरंगाबाद जीले में दुती सताबदी विपूर से सात्मी सताबदी तक की है आज अन्ता में निर्मित कुल हमारी 29 गुफा हैं एक बार एक जाम में पूचा गया था DRDU में कि कितनी गुफा हैं तो इतना था आप पूचा गया था कि इस नंबर गुफा में क्या है तो हमारी गुफाओं में वर्तमान में 6 गुफा संक्या 1,2,9,10,16,17,16 यो में 6 गुफाओं में गुफा संक्या 16,17 हमारी गुप्तकालिन की हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा इसका ड़ी है इसमें कोई नहीं लेकिन यहाँ पर हम लोग डिस्क्रप्शन भाक्स में देख रहें क्या है तो अजन्ता में परवत को काट कर हमारी 29 गुफाओं बनाए गई है इन गुफाओं के चित्रों में एक राज की जुलूस का चित्रण है यहाँ पर है मरड़ा आसन कुमारी तथा माता और सिसु के चित्र की अत्यनत सुन्दर आकर्षक प्रतभावना यहाँ पर दे गई है ठीक है नेश कोशन अमरा दिया है अजन्ता तता एलोरा की गुफाओं काहा पर रिश्तित है तो प्रेंट से हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा आजन्ता एओम एलोरा की गुफाओं अमारी जो है की महारास्ट के और अंगा जिले में हैं और यह सैली उत्किन गुफाओं ह हैं विषु विरासत की सूदू ची में इसवे शामpyल भी है अजंता नेश हमारे कोशन है कि अजंता की गुपाओं में बनी मूर्ति क्या धर साथ हैं तो हमारा अभी कूश्चिन आया था कि भगवान बुद्ध से जुड़े हैं हमारे वहाँ पर कोश्चन हामारे रहते हैं अर्दात भगवान बुद्ध द्वारा हैं आपर सही जवाब हो जाएगा बी नमबर चलो नेस हमारे आपर कोश्चन देख 183 से और इसका जाब हो जाओगा अप्रेंट, जो कि हमारा है ठीक है यहाँ पर अमरा देख सकते हैं इसे जुड़े होगे कोशिचन और बन सकते हैं कि इसका दितता है इसका निर्मान राष्ट कुछ सासक निर्मित प्रनिर द्युंद मन्दिर कुल है कोडार कमंदीर का निर्मार कब करा गया सब यहां पर आपके पास Спट्वातब हुआ गया है और यह हमारा सही जाब हो जाएगा सब्सक्षेयर लाद Driggop में और अब उडिसा बोलते हैं इसीत कोडार क मंदिर सूरी देवता को समरपित absolutely को इस लिए बोल जाता है कई इसके मंदर के आकरत जो बनी है तो हर समय सुरी की किरने इसके मंदर के अंधर पड़ती रहती हैं इसलिए सूरी मंदर कहते हैं और जो काले पैगोंडा के नाम से भी प्रिसिद्ध है इस मंदिर का निर्माट त्यारवी सिताब्दी में जो गंग सासक्ति नर्सिंग देव प्रतम द्वारा करवाया गया था इस मंदिर के आधार पर 12 हमारे चक्र निर्मित किये गए हैं 12 चक्र रासियों के प्रितीक हैं सूरी के साथ गोड़े उनकी किलों के साथ हैं तो आपको इस कोश्चन में कमेंट करके बताना है कि जो हमारी न्यू नोट आई है तो उन में से यह कोश्चन हमारा है कि न्यू नोट में यह कोडार का मंदिर भी निर्मित है ठीक है यहां पर आप कोई note देखना हम आपको आंसर बताएंगे नहीं आपको आंसर बताना है कि जो 樓डर्गा मंदिर है वो हमारे new note में किस पर बना हुआ है ठीक है यह comment का करके बताना है साथ में आपकोम बताने कि आप تयारी किसी ची कर रहे हैं यहां पर देखते हैं अगला कोशन है कि खजराहो के मंदिर किसके सासनकाल में बनवाए गए तो खजराहो के जो मंदिर बनवाए गए प्रेंट से वो किसके सासनकाल में तो हमारे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा प्रेंट इसका हो जाएगा हमारे सी नमबर जो चंदेल है अब देखते हैं से जुड़े हमारे क्या question बन सकते हैं तो खजराहों के मंदिर चंदेल राजाओं के काल में बनवाए गये थे यहां मंदिर मध्य प्रिदेश के छातरपुर जिले में इस्तित अतिप्रसिद मंदिर है ठीके यहां छातरपुर जिले में है नेश्टी हमारे देख लेते हैं कागज का भारत में आगमन की सदी में हुआ था तो कागज का आगमन हुआ था त्यारवी सदी में ठीके अब देखते हैं हमारे क्या है तो भारत में कागज का आगमन त्यारवी सदी में माना जाता है रर्थमभावर क्या है रर्थमभावर क्या है तो प्रिंट्स यहाँ पर रर्थमभावर एक राजपूत दुर्ग है अब इससे जूड़े हुए कोश्चन देखते हैं तो रर्थमभावर राजप्तान में राडा हमीर देव का किला है अलाउद्दीन खिलजी द्वारा इसके लिए को त्यारा सो एक इस भी में हमीर देव से जीत लिया था ठीक है नेश कोश्चन यहाँ पर देखते हैं निमलेकित में से किसने अपने आपको खलीफा गोशित किया था फ्रिंट बहुत बार यह कोश्चन हमारा आया है तो खलीफा किसने गोशित किया था फ्रिंट इसका हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर B नंबर अलाउद काल था निस क्वच्छन है कि दोवार समुद्रम किसकी राध्धानी है तो फ्रिंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इस वज़े से इसमें निसान भी लगे हैं तो आप पर रिशान मत हो ना कहीं कहीं पर निसान लगे हुए हैं ठीक है चलो नेस्ट यहां पर देख लेते हैं द्वार समुद्रम होईसल की रादानी थी अलाउदीन खिलजी के समय यहां का सासक बीर बलाल तिरती था जिसके विरुद मलिक गापूर ने कापूर ने आकरमड कर संदी के लिए बाद किया था तुगलक वंसका भारत में संस्थापक कौन है तुगलक वंसका भारत में संस्थापक कौन है तो मुहमद बिन हमारे तुगलक थे या हमारे गयासुदिन तुगलक थे इसका सही जवाब हो जाएगा गयासुदिन तुगलक थे ठीक है गयासुदिन तुगलक हमारे सी नमर सह ही हो जाएगा अब यहां पर देख सकते हैं कि तुगलक वंस का संस्तापक कौन है गया सुद्धिन तुगलक वह दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने अपने नाम के साथ गाजी अर्थात काफिरों का बद करने वाला चब्द जोड़ा था और इसके समय में 29 बार हमारे मंगो गया सुद्धिन तुगलक के सासंकाल में ीiste question में नियृ दिली का पहला सुल्तान कौन था तो तुगलक सुल्तान अंहरा तो एक इसका ये सही जवाब हो जाएगा तो नोत पर बनाया गया है आपके त्यारी कर रहे McKend cry यह हमारे दो वीडियो हो चुके हैं, अगर आपने हमारे टेलिग्राम नमबर को नहीं जोइन किया है, वहाँ पर जोइन कर दिये, क्योंकि वहाँ पर आपको सभी प्रकार के मतेरियर प्रवाइड कर दिये जाते हैं, आप आसानी से वहाँ पर पास सकते हैं, और ऐसी चीज है जो हम वहाँ पर यूटूब में नहीं डाल पाते हैं, आप आसानी से वहाँ पर पढ़ सकते हैं, आपको देख लोग देख सकते हैं कि कैसे यहाँ पर आपको बता दिया गया है, आप अच्छे से वहाँ पर पढ़ सकते हैं, और यहाँ पर हमारी कोचिंग की देख सकते हैं पीम रात बजे ठीक है और इसके बाद हमारे और भी हमारे हैं जो बैच चल रहे हैं तो फ्रेंस हमारे आप चैनल से जुट सकते हैं आप काफी लाब ले सकते हैं तो फ्रेंस हम लोग मिलते हैं नेस वीडियो में और ये टे स्रीज हमारी पांच हमारी वीडियो की रहेगी दो स्रीज हो गई है तीन वीडियो और बचे है इसकी जगह भी हम लोग दूसरा ले लेंगे जो कि हमारी जोगार फी होगी तो आप लोग हमारे वीडियो को सेर करिए अगर आप सेर करना चाहते हैं लाइक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं तो फ्रेंस हम लोग मिलते हैं इस वीडियो में तब तक के लिए धन्वाद जैहिन जैवाद